अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबको Ghare Hira की ज़ियारत करवाती हूँ। ये पत्थर के अंदर से एक सुरंग बना हुआ है, एक रास्ता है, बहुत तंग है। मेरे आगे एक आंटी जा रही हैं और मैंने भी उस आंटी को फॉलो किया और मैं भी उनके पीछे पीछे उनको फॉलो करके जा रही हूँ। ये एक मतलब तंग सा एक रास्ता है पत्थरों के अंदर से। ये देखें आंटी आ गई बाहर और आंटी को मैंने फॉलो किया, मैं भी आ गई उनके पीछे पीछे बाहर। और मैंने यहाँ आके देखा, यहाँ पे बहुत लोग हैं जो Ghare Hira पे आए हुए थे। दो रकात नफल अदा की और कुछ लोग जो नफल अदा कर चुके हैं वो वापस नीचे को जा रहे हैं उसी तंग सुरंग से जहाँ से अभी हम लोग आए हैं। व्यूअर्स ये देखें, यहाँ पे सबने लाइन लगाई हुई है, वन बाय वन सबने दो रकात नफल अदा करनी है। कुछ लोग ऊपर बैठे हुए हैं, ऊपर चढ़ के बैठे हुए हैं। कुछ लोग यहाँ पे सेल्फियाँ ले रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं और कुछ लोग यहाँ पे लाइन में वेट कर रहे हैं अपना कि हमें कब मौका मिलेगा और हम दो रकात नफल अदा करेंगे यहाँ पे। इसी तरह मैं भी जाके इस लाइन में लग गई और अपनी बारी का वेट करने लगी कि मुझे भी मौका मिलेगा और मैं भी यहाँ पे दो रकात नफल अदा करूँगी। यहाँ पे ऑलरेडी कुछ लोग दो रकात नफल अदा कर रहे हैं, आप सबके सामने है। इस तरह से मुझे मौका मिला, मैंने भी यहाँ पे दो रकात नफल अदा की, दुआ मांगी। दुआ मांगने के बाद मैं वही उसी रास्ते से उसी सुरंग में घुस गई जहाँ से मैं आई हूँ, क्योंकि बहुत तंग है वहाँ से गुजरना। लेकिन अल्लाह के हुक्म से मैं बाहर आ गई वहाँ से। ये देखें, ये बाहर Ghare Hira का जो बाहर का नज़ारा है वो ऐसा ही।